हाँ जी, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, घर पे होंगे, सेफ होंगे और साथ साथ पढ़ाई तो कर ही रहे होंगे। तो जैसे कि आज आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, कुछ नया लेके आए हैं हम। हम आपके लिए पहली बार लेके आए हैं A to S juniors. Yes, हम इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ Economics भी अब साथ साथ कवर करेंगे, apart from C A, C S and other professional courses. अब हम C B S E syllabus eleventh and twelfth economics भी कवर करेंगे आपके लिए ऑन यूट्यूब। आज हम स्टार्ट करेंगे इलेवेंथ क्लास के साथ। हाँ जी, तो करते हैं स्टार्ट। फिर क्या करना है हमें Economics में इलेवेंथ की, क्या क्या पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, तो सब चीज़ों को देख के चलेंगे। तो सबसे पहले Economics, Economics में आपको पढ़ना क्या है। आपके Economics के इलेवेंथ के सिलेबस में दो पार्ट्स हैं। दो parts, first is statistics for economics. आप Economics को न्यूमेरिकल टर्म्स में, नंबर्स की टर्म्स में पढ़ के चलेंगे, और एक आएगा इंट्रोडक्टरी माइक्रो Economics. ये दो पार्ट हैं, part A is statistics and part B is micro economics. तो ये दो पार्ट आप पढ़ के चलेंगे, धीरे धीरे सब समझाएँगे कि क्या है, किसमें कब क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले आप Economics को पढ़ना जब आप स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले जानना जरूरी है ना, Economics है क्या, ये वर्ड आया कहाँ से, क्यों बना, कैसे बना, किस लिए जरूरत है Economics की, तो वही सब देखेंगे हम। तो सबसे पहले बात करते हैं Economics. ये वर्ड आया कहाँ से? ये वर्ड आया एक ग्रीक वर्ड से, ग्रीक वर्ड से, ग्रीक वर्ड से, ठीक है सर। वो ग्रीक वर्ड कौन सा था? वो ग्रीक वर्ड है ओइकोनोमिया। ओइकोनोमिया, जिसका मतलब क्या होता है सर? जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड मैनेजमेंट। आप कैसे मैनेज करते हैं अपनी डेली रूटीन की दिनचर्या को, कैसे कैसे। आपको पता है, आप सुबह से लेकर शाम तक, चाहे आप बुजुर्ग हैं, चाहे आप बच्चे हैं, चाहे आप कुछ भी कर रहे हैं, ठीक है, कुछ भी, आप एक इकोनॉमिक एक्टिविटी जरूर कर रहे होते हैं। सर ऐसा भी होता है? हाँ जी, इसका एग्जाम्पल आज ही हम आपको दिखाएँगे, ठीक है। तो सबसे पहले समझ आया कि ये जो Economics है, ये वर्ड आया एक ग्रीक वर्ड से जिसका नाम था ओइकोनोमिया और जिसका मतलब था हाउस होल्ड मैनेजमेंट, ठीक है। तो चलें आगे, पक्का, चलो फिर आगे चलते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहले आपके सामने आपका जो chapter 1 है वो है concept of economics and significance of statistics in economics. तो सबसे पहले हम कंसेप्ट को उठाते हैं, फिर Statistics की सिग्निफिकेंस को देखेंगे, that is the secondary part of this chapter. But सबसे पहले कंसेप्ट ऑफ Economics, मैंने अभी आपको बताया कि आप अपनी ऑर्डिनरी रूटीन कोई भी एक्टिविटी में, बिजनेस एक्टिविटी में क्या यूज करते हैं, Economics. क्या यूज करते हैं, Economics. तो every individual from child to an old man is engaged in some economic activity. Sir सबसे पहले बताओ Economics क्या है, Economics क्या है, मैं आपको बताता हूं। लो एक क्वेश्चन अराइज हो जाता है सबसे पहले यहाँ पे, वो है what is economics.
Economics है क्या? मैं ये बोलूं कि ये एक ह्यूमन बिहेवियर ही है, ठीक है। क्या सर, कैसे ह्यूमन बिहेवियर है कि इसमें हम ह्यूमन के बिहेवियर को देखते हैं कि वो क्या-क्या इकोनॉमिक एक्टिविटी कर सकता है। From, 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 from consumption से इन्वेस्टमेंट, सर कंजम्पशन से प्रोडक्शन, प्रोडक्शन से सेविंग एंड सेविंग से इन्वेस्टमेंट। सर कैसे, थोड़ा सा क्लियर करके चलते हैं। हाँ जी, तो हमने बोला ये Economics जो है ये ह्यूमन बिहेवियर को समझता है, उसकी स्टडी है, ठीक है, कि ह्यूमन बिहेवियर कंजम्पशन से लेकर प्रोडक्शन से लेकर सेविंग से लेकर इन्वेस्टमेंट तक कैसे काम करता है। आई बात समझ में? एक एक को समझते हैं, प्रॉपर definition भी आपको मिलेगी, पक्का मिलेगी। हम पहले टुकड़ों को इकट्ठे करते हैं, टुकड़ों को इकट्ठे करके उसकी एक definition बनाएंगे जो आपके माइंड में ऐसे फिक्स हो जाएगी कि आप कभी भूल नहीं पाएंगे। आई बात समझ में? पक्का? क्योंकि Economics क्या है, Economics को आपको पढ़ना नहीं है, Economics को आपको जीना है, क्योंकि आप प्रैक्टिकल लाइफ में सुबह से शाम तक क्या यूज करते हैं, Economics. आई बात समझ में? तो सबसे पहले बात करके चलते हैं कि कंजम्पशन की। कंजम्पशन क्या है, हमने बोला consumption is also an economic activity. So हम कह रहे हैं it is a very important economic activity, ठीक है, क्योंकि हर पर्सन क्या है, एक कंज्यूमर है, ठीक है, कंज्यूमर है। सर ये कंज्यूमर क्या होता है, चलो आपको पहले कंज्यूमर समझाते हैं, ठीक है। सर आप घुमा रहे हो, हम घुमा रहे हैं ताकि आपको इतने अच्छे से समझ आ जाए कि आपका कोई भी एस्पेक्ट रह ना जाए। आई बात समझ में? तो कंज्यूमर समझते हैं सबसे पहले। आइए सबसे पहले आपको हम कंज्यूमर समझाते हैं। आइए देखेंगे। आप जब छोटे हुआ करते थे तो आपने हमेशा अपने पेरेंट्स से जिद की होगी कि आइसक्रीम चाहिए, ठीक है, I want ice cream, ठीक है। तो आपके पेरेंट्स ने हमेशा बोला होगा पहले बेटा खाना खा ले, ठीक है, ठीक है, खाना खा ले फिर हम तेरे को आइसक्रीम दिलाएंगे। तो आपने उस झांसे में, ठीक है, उनकी उस बात से क्या सबसे पहले खाना खाया होगा, फिर आपको आपके पेरेंट्स आइसक्रीम शॉप पे लेके गए होंगे, गए होंगे, आपने वहां से अपनी मनपसंद आइसक्रीम ली, ठीक है। आइसक्रीम लेने के बाद आपने क्या किया होगा, आपने वो आइसक्रीम को कंज्यूम किया होगा, खाया होगा, खाया होगा। तो खाने के बाद आपकी यही फीलिंग रही होगी हमेशा की तरह, क्या आप खुश? तो क्या आपने क्या किया, आपने अपनी आस्किंग, जो आपकी वॉन्ट थी, वॉन्ट जो आपकी डिजायर थी, क्या आइसक्रीम, आइसक्रीम ली और उसको कंज्यूम किया, खाया, खाया, खाया मतलब कंज्यूम किया, कंज्यूम किया तो आप क्या हुए, कंज्यूमर। और आइसक्रीम के खाने के प्रोसेस को हमने क्या बोला, कंजम्पशन।
ठीक है, ठीक है। तो क्या समझ आया आपको? आपको दो वर्ड समझ आए होंगे, एक कंज्यूमर, दूसरा कंजम्पशन। यहाँ तक कोई दिक्कत? आपने अपनी वांट रखी, अपनी डिजायर अपने पेरेंट्स को बताई, आपके पेरेंट्स ने उसको पूरी की, आपको आइसक्रीम दिलाया, आपने उसको कंज्यूम किया और आप क्या बन गए? कंज्यूमर। और उस प्रोसेस को हमने क्या बोला? कंजम्पशन। बात समझ आई? हाँ जी सर, बिल्कुल आई। तो सर अब बताओ क्या कहना चाह रहे हो? अब हम ये कहना चाह रहे हैं कि कंज्यूमर कौन है? कह रहे every person is consumer and having, having different goods and service for satisfaction of wants, of our wants. Her person की अपनी डिजायर्स, अपनी वांट्स अलग हो सकती हैं। आपकी आइसक्रीम, मेरी चॉकलेट, किसी थर्ड पर्सन की Kurkure, chips, anything, any snacks, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, हम इस छोटे लेवल पे बात करके चलते हैं। तो हर बंदे की डिजायर, वांट्स अलग हो सकती हैं। ठीक है, तो अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए, अपने वांट्स की सेटिस्फेक्शन के लिए उसने उस चीज को लिया और कंज्यूम किया, चाहे वो गुड्स है चाहे सर्विसेज है, तो क्या बना? कंज्यूमर। तो कंज्यूमर क्या है? The person who consume goods and services for satisfaction of wants. ठीक है, और उसी के साथ क्या आता है? कंजम्पशन आता है। The process of using the utility value. Sir ये क्या समझ आया? यूटिलिटी वैल्यू क्या है? ये यूवी क्या है? यूवी क्या है? यूटिलिटी वैल्यू क्या है? अभी समझाते हैं। ठीक है, पहले बात समझ आई। देखो यूटिलिटी वैल्यू है उस गुड्स एंड सर्विसेज की inherent capacity. Ice cream, ice cream क्या है? ठीक है, अब एक आप कुछ भी गुड्स कंज्यूम कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं, उसकी इनहेरेंट कैपेसिटी, उसकी यूटिलिटी वैल्यू को कंज्यूम कर रहे हैं, है ना। तो वही क्या है, उसकी इनहेरेंट कैपेसिटी। आइसक्रीम किसके लिए यूज होती है? खाने के लिए। चॉकलेट किस चीज के लिए यूज होती है? खाने के लिए। तो आपने उस चीज को खाया तो उस चीज को कंज्यूम किया। कपड़े आपने पहने तो पहनना इज द यूटिलिटी वैल्यू। ठीक है, उसकी कपड़ों की, क्लोथ्स की इनहेरेंट कैपेसिटी। कपड़े किस चीज के लिए यूज हो रहे हैं? पहनने के लिए। टी शर्ट किस चीज के लिए यूज हो रही है? पहनने के लिए। वॉच किस चीज के लिए यूज हो रही है? हाथ पे बांधने के लिए। तो वॉच की इनहेरेंट कैपेसिटी है हाथ पे बांधना, उसको बांधना मतलब आपने उसकी, उसकी यूटिलिटी वैल्यू को यूज कर लिया। ठीक है, अपनी वांट के लिए, मुझे हाथ पे घड़ी बांधनी है तो मेरी वांट क्या है? वॉच। मैंने उसको बांधा, उसको कंज्यूम किया। आई बात समझ में यहाँ तक? पक्का? चले, पक्का पक्का पक्का। उसके बाद प्रोडक्शन, प्रोडक्शन या प्रोडक्टिविटी भी बोलते हैं, पर प्रोडक्शन से हम बात करते हैं। चलिए हम बात करते हैं प्रोडक्शन से। यहाँ लिखते हैं हम प्रोडक्शन, ऊपर हमने कंजम्पशन लिखा तो यहाँ पे हम लिखते हैं प्रोडक्शन। ठीक है, ये भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। अब आपने जो चीज कंज्यूम की तो किसी ने तो उसको प्रोड्यूस किया होगा, उसका प्रोडक्शन हुआ होगा। ठीक है, तो प्रोड्यूसर उसके लिए एक पर्सन होगा। जैसे आपने कंज्यूम किया तो आप कंज्यूमर, जिसने प्रोड्यूस किया वो क्या हुआ? एक प्रोड्यूसर हुआ।
तो प्रोड्यूसर किसी किसी प्रोडक्शन में एंगेज हुआ होगा, ठीक है, किस चीज, गुड्स एंड सर्विसेज की, पर उसने वो बनाया क्यों होगा? पैसे कमाने के लिए, इनकम को जनरेट करने के लिए, ठीक है, आई बात समझ में। तो producer who produces and sells goods and services for the generation of income. और प्रोडक्शन क्या हुआ? The process of, of generating बोल दो, ठीक है, या कन्वर्टिंग बोल दो, इसे बोलो converting raw material into a useful thing, ठीक है। Things become useful when they acquire utility value. Ice cream जब बन गई तो उसके अंदर क्या आ गई? यूटिलिटी वैल्यू आ गई। क्या आ गई? यूटिलिटी वैल्यू, जिसको आपने क्या किया? कंज्यूम किया। बनाया किसने? प्रोड्यूसर ने। उस प्रोसेस को क्या बोला? प्रोडक्शन बोला। आइए और क्लियर कर लेते हैं आपके सामने। ये था कंज्यूमर। उसके बाद हम बात करते हैं प्रोड्यूसर की। आपने नाम तो सुना होगा ज्ञानीस का, आइसक्रीम खाई होंगी बहुत, हाँ जी। आइसक्रीम बनाया, process of conversion, raw material लिया, ठीक है, रॉ मटेरियल लेके आइसक्रीम को बनाया, ठीक है। तो इस प्रोसेस को क्या बोला? प्रोसेस ऑफ कन्वर्जन। एक रॉ मटेरियल से, ठीक है, हमने प्रोसेस स्टार्ट किया, ठीक है, रॉ मटेरियल से एक यूजफुल थिंग बनाने का, जो कि क्या बनी? एक आइसक्रीम्स बनी। आइसक्रीम्स बनी, उसके बाद उसको क्या किया आपने? आपने कंज्यूम किया, ठीक है, कंज्यूम करके अब आपने क्या उसको फ्री में लिया, आपने उसके लिए क्या दिया? कुछ वैल्यू दी, हाँ, जो पैसे आपने दिए उससे इनकम जनरेट हुई ज्ञानी की, ठीक है। तो क्या है ये? तो ज्ञानी क्या बना यहाँ पे? प्रोड्यूसर बना, ठीक है। और ये जो प्रोसेस थी वो क्या थी? प्रोडक्शन थी। आई बात समझ में? यहाँ पे आइसक्रीम की यूटिलिटी वैल्यू, यहाँ से रॉ मटेरियल का कन्वर्जन होकर जब यहाँ पे आया तो उस प्रोडक्ट ने क्या एक्वायर किया? Utility value. अगर वो यूटिलिटी वैल्यू नहीं होती तो आप कंज्यूम नहीं कर पाते, ठीक है। आपने क्या पढ़ा कंजम्पशन में भी कि आपने प्रोडक्ट की क्या यूटिलिटी वैल्यू को कंज्यूम किया अपनी वांट को सेटिस्फाई करने के लिए, तभी तो आप कंज्यूमर बने थे। बट प्रोड्यूसर ने प्रोडक्शन के प्रोसेस में जब किसी रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करके एक गुड बनाया, सर्विस बनाई, तो उसमें क्या डाला? वो यूटिलिटी वैल्यू डाली। बात समझे? आई बात समझ में? पक्का? तो सर अभी हमने पढ़ा कंजम्पशन और प्रोडक्शन, आपने बताया सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट, हाँ जी बताया, पर अभी तक हमने जो पढ़ा उस चीज को देखें एक बार। हमने क्या बोला कि Economics आप डे टू डे लाइफ में यूज करते हो। Economics वर्ड ओइकोनोमिया जो कि एक ग्रीक वर्ड था वहाँ से आया, जिसका मतलब क्या था? हाउस होल्ड मैनेजमेंट था, ठीक है, यहाँ तक समझ आया। उसके बाद हमने देखा कि हम अपनी डेली लाइफ में कोई ना कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी करते हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटी में हमने देखा कंजम्पशन से प्रोडक्शन से सेविंग से इन्वेस्टमेंट, फिर हमने कंजम्पशन देखा, साथ में कंज्यूमर देखा, फिर हमने प्रोडक्शन देखा, साथ में प्रोड्यूसर देखा। अब बात करते हैं सेविंग की। हाँ जी सर, एक अच्छे से एग्जाम्पल से पढ़ें सेविंग। हाँ जी सर बताइए।
चलिए मैं बताता हूँ, एग्जाम्पल लेते हैं। जी सर लीजिए। घर पे मम्मा है, घर पे पापा है, दोनों हैं, ठीक है, आप भी हैं, छोटे छोटे बच्चे, ओके जी। अब आप हैं, पापा हैं, मम्मी है, पापा वर्क करते हैं, मम्मी घर संभालती हैं, ओके चलो। पापा ने पापा ने पापा ने क्या किया, पापा ने क्या किया, मम्मी को मंथली फिक्स किया कि आपको टेन थाउजेंड रुपीज हम पे करेंगे घर चलाने के लिए, for managing the household needs, ठीक है जी, ओके। मम्मी ने उसमें से आपकी फीस निकाली, स्कूल फीस दी, मम्मी ने आपकी ट्यूशन फीस दी, मम्मी ने आपको स्नैक्स के पैसे दिए, पॉकेट मनी, मम्मी ने आपको क्लॉथ्स भी दिलाए, सब दिलाए। और मम्मी ने मंथ में एक्सपेंस कर दिया एट थाउजेंड रुपीज का, पर मिले कितने हैं, टेन थाउजेंड। तो सेव कितना किया, रुपीज टू थाउजेंड सेव किया। ऐसे ही मम्मी हर मंथ सेव करती है। और मम्मी क्या करती है, इस पैसे को जाके बैंक में डिपॉजिट कर देती है। समझिएगा, हम सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट दोनों को साथ में समझ रहे हैं। मम्मी ने उस पैसे को क्या किया, लिया और बैंक में डिपॉजिट कर दिया अपने सेविंग अकाउंट में। ओके डन, पक्का। चलो, मम्मी हर मंथ टू थाउजेंड रुपीज जमा करती है बैंक में एंड सो ऑन, ठीक है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, तो मम्मी की ये क्या हुई, ये तो हुई सेविंग। और मम्मी ने जब बैंक में डिपॉजिट किया वो क्या हुई, उनकी इन्वेस्टमेंट। पर सर ये इन्वेस्टमेंट क्यों की, मम्मी ने अपने पास क्यों नहीं रखा और बैंक में क्यों जमा किया? बैंक में जमा इसलिए किया क्योंकि उस पर क्या मिलेगा, हमें इंटरेस्ट मिलेगा, तो इससे इनकम जनरेट होगी। अब मैंने बोला अब बच्चा दोबारा हायर स्टडीज के लिए जाएगा तो उसके लिए अच्छे अच्छे एजुकेशन के लिए बुक्स, क्लॉथ्स वगैरह सब के लिए मैं पैसा जमा कर रही हूँ, ठीक है, मम्मी ने आपके लिए किया। तो मैं मान लेता हूँ ऑन एन एवरेज मम्मी के बैंक अकाउंट में एवरी टाइम टेन थाउजेंड रुपीज रहता है, जिस पे इंटरेस्ट मिलता है मम्मी को सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से। पूरे साल में on an average balance maintain किया हुआ है मम्मी ने टेन थाउजेंड रुपीज, ठीक है, और इंटरेस्ट लिया सिक्स परसेंट, तो सिक्स हंड्रेड रुपीज मम्मी को इंटरेस्ट मिला। ये क्या है? मम्मी की इनकम है, सेविंग जो की थी उसको इन्वेस्ट करके क्या कमाई? इनकम कमाई। आई समझ? तो आओ इसको एक बार समाप्त करते हैं। देखिए सेविंग क्या है? एक पार्ट ऑफ इनकम, ठीक है, या उसको क्या किया? Act of abstinence from consumption, हमने बचाया उसको कंज्यूम करने से, कंज्यूम करने से बचाया। एब्स्टिनेंस को बोलते हैं बचाना। सेव किया ना, बचाया, कंज्यूम करने से बचाया। दस हजार रुपए में से आठ हजार कंज्यूम कर दिए, दो हजार सेव कर लिए। तो पार्ट ऑफ इनकम, मम्मी की वो इनकम थी जो पापा दे रहे थे, ठीक है, द पार्ट ऑफ इनकम जिसे हमने सेव किया फ्रॉम कंजम्पशन, ठीक है, उस कंजम्पशन को हमने क्या किया? इन्वेस्ट किया। कह रहे हैं एक्सपेंडिचर, उसको एक्सपेंड किया, एक्सपेंस किया हमने किस चीज के लिए? परचेज ऑफ एसेट, जो हेल्प कर रहे हैं जनरेशन ऑफ इनकम में, to generate income, the purchase of asset. अब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट में हमने एफडी कराई, बैंक में डिपॉजिट किया, ये सब क्या है? That is the purchase of asset. या हमने शेयर परचेज कर लिए, ठीक है, बॉन्ड्स ले लिए, गोल्ड बॉन्ड जिसे बोलते हैं, गोल्ड बॉन्ड ले लिए, ये सब क्या है? ऐसे एसेट को परचेज करना जो कि हमें दोबारा इनकम जनरेट करने में हेल्प कर रहे हैं। तो part of income saves from consumption for further investment to generate further income. तो सेविंग एंड इन्वेस्टमेंट शायद आपको समझ आ गया होगा। समझ आया पक्का? चलें आगे फिर। तो आगे क्या कहता है? इकोनॉमिक एक्टिविटी। इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या कह रहा है? एक activity, an activity which is related to use of scarce means. Sir ये क्या आया? स्केर्स रिसोर्स, मींस और रिसोर्स एक ही बात है। वो रिसोर्स जो स्केर्स है, मतलब जिसकी स्केर्सिटी है, मतलब ऐसा नहीं है ना कि कोई भी चीज अताह अवेलेबल है कि जिसको जितनी चाहिए वो उतनी ले सकता है। अगर ऐसा होता तो आपको पैसे की जरूरत नहीं पड़ती, खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती, आप जाते चीजें उठाते और कंज्यूम कर लेते, ठीक है, पक्की बात है। तो वही कह रहा है स्केर्स रिसोर्स या स्केर्स मीन को यूज करने वाली एक्टिविटी ही क्या है? Economic activity and activity which is related to the use of scarce resource और scarce means. अब आपको मैं बताता हूं, जितने ज्यादा रिसोर्स कम होंगे, जितने ज्यादा रिसोर्स कम होंगे उतनी वांट्स ज्यादा होंगी।
मतलब अगर मैं आपको बोलूं कि आपके पास आईफोन है और आईफोन फ्री में अवेलेबल है, सबके लिए फ्री में अवेलेबल है, ठीक है, तो सबको मिल जाएगा, तो आपकी क्या डिजायर रहेगी? सबके पास तो है, आपका कुछ अलग थोड़ा है, बट उसके लिए अगर मैं बोलूं कि सिर्फ थाउजेंड आईफोन्स अवेलेबल हैं, आईफोन लॉन्च हुए सिर्फ थाउजेंड, कौन पहले लेगा? जो हायर बिड लगा देगा या जिसके पास पेइंग कैपेसिटी ज्यादा होगी। तो आईफोन यहाँ पे क्या है? एक स्केयर रिसोर्स है, स्केर्स रिसोर्स है। अगर आपने उसको लिया, उसको यूज किया, तो वो आपकी एक क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटी है। चलिए आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। इंडिया का मान लो एक रिचेस्ट पर्सन उठाते हैं हम, हमारे मुकेश अंबानी सर को। मुकेश अंबानी सर लोग कहते हैं कि बहुत पैसा इंडिया के रिचेस्ट पर्सन है, सब कुछ क्या खरीद सकते हैं? क्या वो मोदी जी को जाके कह सकते हैं कि यार मुझे अपना इंडिया बेच दो? नहीं हो सकता ना। Even a richest person, richest person still can not have everything, वो सब कुछ नहीं ले सकता एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, उसके पास चाहे कितना ही पैसा हो, पर स्टिल, स्टिल ऐसी कोई ना कोई रिसोर्स या चीज है जो कभी नहीं खरीद सकता, ठीक है। तो एक हमारे Economics हुए अल्फ्रेड मार्शल जी ने, जिन्हें हम मॉडर्न Economics का प्रोफाउंडर भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उन्होंने क्या डिफाइन किया? The study of mankind in ordinary business of life. का हिंदी रूपांतरण, हम लोग बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी करते हुए अपनी लाइफ चला सकते हैं या चला रहे हैं, चला रहे हैं। क्या ये मैनकाइंड की स्टडी है in ordinary business of life, life को चलाते हुए जो ऑर्डिनरी रूटीन में काम कर रहे हैं वही एक Economics है, ठीक है। आई बात समझ में? The study of mankind in ordinary business of life, ठीक है। कह रहा scarcity is the undercurrent of economic problem. Undercurrent का मतलब मैं बोल दूं एक फीलिंग है जिसे हम मतलब एक हिडन है जिसे हम महसूस कर रहे हैं कि ऐसा कुछ है बट वो हमें दिखती नहीं है, ठीक है। स्केर्सिटी है, हर चीज स्केर्स है, ठीक है, हमें पता है पर हिडन है। हमारे सामने एक मोबाइल पड़ा है, सामने है, बट आपको ही पता कि रिसोर्स क्या है, स्केर्स है, ठीक है। हर बंदा आईफोन नहीं ले रहा, ठीक है। आई बात समझ में पक्का? तो स्केर्सिटी क्या है? Is the undercurrent of economic problem. <clears throat> Resources जो हैं हमेशा स्केर्स हैं इन रिलेशन टू वांट्स, ठीक है। हर बंदा कुछ ना कुछ ऐसा चाहता है बट नहीं अफोर्ड कर पाता है या नहीं ले पाता क्योंकि रिसोर्सेज स्केर्स हैं। बट रिसोर्सेज के, रिसोर्सेज के अल्टरनेटिव यूजेस जरूर है।
ठीक है, अल्टरनेटिव यूजेस जरूर है। जैसे, जैसे मैं आपको बताता हूँ, आपके पास दस रुपए है, ठीक है, आपको पॉकेट मनी मिली कितने रुपए की, टेन रुपीज की, तो या तो उससे आप क्या कर सकते हैं, आइसक्रीम खरीद सकते हैं, या फिर, या फिर, या फिर क्या कोल्ड ड्रिंक ले सकते हैं, या फिर एक पेन खरीद सकते हैं, बिल्कुल पेन खरीद सकते हैं। तो क्या हुआ, अब दस रुपए ही है आपके पास रिसोर्स, दस रुपए यानी स्केर्स रिसोर्स है, आप सब कुछ तो नहीं ले सकते। अब दस रुपए में दस रुपए की आइसक्रीम भी ले सकते हैं, दस रुपए की चॉकलेट भी ले सकते हैं, या फिर एक दस रुपए वाला पेन भी ले सकते हैं, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो you have to choose one alternative which you want right now, ठीक है। आप ऐसा कुछ अभी जो आपको चाहिए फॉरमोस्ट बेसिस पे अभी के अभी, वो आप खरीदना प्रेफर करेंगे। आई बात समझ में? तो क्या हुआ, रिसोर्स क्या है आपके मनी जो कि क्या है, स्केर्स है। ऐसे ही एक वर्कर है, वर्कर है, उसको काम करना है, तीन फैक्ट्री है ए बी सी, वो तीनों में एक साथ तो काम नहीं कर सकता ना, तो या तो फैक्ट्री ए में अपनी सर्विसेज दे सकता है, या बी में, या सी में। यहाँ पे क्या हुआ, फैक्ट्री के लिए अगर देखा जाए तो लेबर स्केर्स होगी, या स्केर उसके लिए लेबर के लिए देखा जाए तो उसके बाद अल्टरनेट चॉइसेस होगी, वो किसके पास जा सकता है, जहां पे उसको अच्छा काम मिलेगा, जहां पे अच्छा पैसा मिलेगा, वो वहां चला जाएगा। So this is what we call economic problem और प्रॉब्लम ऑफ चॉइस। हमारे को इकोनॉमिक प्रॉब्लम है या फिर हम चॉइस, हमें प्रॉब्लम कि हम किसको चूज करें, ठीक है। तो कह रहा है इकोनॉमिक प्रॉब्लम है क्या, is a problem of choice या problem of allocating, allocating scarce resource, ठीक है, या उसके अल्टरनेटिव यूजेस, ठीक है, arising, arising due to scarce resource having alternative uses, ठीक है। वो यूज क्यों हो रहे हैं, अराइज क्यों हो रहे हैं, अल्टरनेटिव यूजेस क्यों, क्योंकि रिसोर्स स्केयर है, ठीक है, रिसोर्स स्केयर है। अब हमें देखना है कि हम ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स करें, बेस्ट यूटिलाइजेशन करें, ताकि उसका आउटपुट बेस्ट निकल के आ सके, ठीक है। आई बात समझ में? तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि हम स्केर्स रिसोर्स को हाँ एलोकेट कर रहे हैं और किस हद तक कर सकते हैं, कितना कर सकते हैं, यही एक प्रॉब्लम है, ठीक है। तो प्रॉब्लम ऑफ चॉइसेस है, problem of allocating scarce resource है, ठीक है, अल्टरनेटिव यूजेस की वजह से जो अराइज हो रही है, ठीक है। आई बात समझ में? तो इन शॉर्ट मैं बोल दूं, अगर स्केर्सिटी ना होती तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम ना होती, इकोनॉमिक प्रॉब्लम ना होती तो Economics ना होती। आई बात समझ में? अगर स्केर्स रिसोर्स ना होते तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम नहीं होती, सबको सब कुछ मिल जाता, ठीक है, और जिसकी वजह से फिर Economics को जन्म भी नहीं होता। तो Economics इसीलिए है क्योंकि इकोनॉमिक प्रॉब्लम है। इकोनॉमिक प्रॉब्लम क्यों है? क्योंकि रिसोर्स स्केर्स है। इतना समझ आया अभी तक आपको? पक्का? तो इस क्लास में हमने क्या समझा? हमने समझा Economics वर्ड कहां से आया, ठीक है, Economics क्या है, human behaviour, study of mankind, जो अल्फ्रेड मार्शल ने भी बोला, ठीक है। उसके बाद हमने क्या प्रोसेसेस देखे, इकोनॉमिक एक्टिविटीज देखी, जिसमें consumption, production, saving and investment की बात करी हमने, कंज्यूमर एंड प्रोड्यूसर की भी बात करी हमने, ठीक है। आई बात समझ में? पक्का?
तो आज हम इसको यहीं पे रोकते हैं एंड नेक्स्ट क्लास आपके लिए ऑन यूट्यूब अवेलेबल रहेगी, ठीक है। और इसी के साथ आपके जो नोट्स हमने अभी बनाए हुए हैं, देख रहे हैं आप, बिल्कुल हैंड रिटन नोट्स हैं आपके लिए। जो नोट्स हम बनाते हैं अपनी प्रैक्टिस के लिए, तो वही नोट्स हमने अब आपको बना के दे दिए, आपको नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। नोट्स बनाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, बस आपको रिवीजन मल्टीपल टाइम्स करना है, ठीक है। आपके हैंड रिटन नोट्स आपके साथ रहेंगे। कुछ छोटे-छोटे एरर्स हैं जो मुझे करेक्ट करके मैं नेक्स्ट क्लास में आपके साथ नोट्स को शेयर कर दूंगा, अपलोड कर दूंगा वीडियो के लिंक के साथ, आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो एरर्स को रिमूव करके मैं डाउनलोड कर दूंगा एंड then हम मिलते हैं कल एक नए लेक्चर के साथ, एक नई क्लास के साथ, ठीक है। चलिए बाय।